बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि यहाँ पे चार कंपाउंड दिया हुआ है और इन चारों में किसमें सी एच ग्रुप होगा काउंट करके आपको बताना है। ध्यान देंगे यहाँ पे आपका जो Sulphonic acid है इसका फिगर कैसा होता है बच्चों लोग, तो ध्यान देंगे इसका फिगर ऐसा कुछ होता है। आपके पास एन एच टू होगा, नीचे में एस ओ थ्री एच होगा, तो इसमें कहीं भी सी एच ग्रुप आपको नहीं दिख रहा है, तो इसको आप हटा दो। Picric acid कैसा होता है बच्चों लोग, तो Picric acid आपको पता है कि फिनोल सिस्टम होता है और इसमें हम लोग तीन नाइट्रो को अटैच करते हैं। इस सिस्टम में भी बच्चों लोग आपके पास जो है सीओ सिस्टम नहीं होगा, इसको भी आप हटा सकते हो। Aspirin अगर आपको याद होगा तो Aspirin ऐसा कुछ होता है बच्चों लोग, इस Aspirin मॉलिक्यूल में अब ध्यान देंगे आपके पास सीओ सिस्टम है, यानी Aspirin आपके लिए एक ऑप्शन हो सकता है, ठीक। अगला है Ascorbic acid. ध्यान देंगे जो Ascorbic acid होता है उसमें चलो पाँच मेंबर का रिंग बनता है इस तरीके का, और यहाँ पे ऐसा होगा, यहाँ पे OH बनता है, यहाँ पे OH रहता है, ठीक है। अगले पॉइंट पे यहाँ पे आपका एक चेन चालू होगा कार्बन का, तो यहाँ पे कार्बन का चेन चेंज जो चालू होगा तो यहाँ पे आपका एक OH रहेगा और एक OH आपका यहाँ बनता है। तो ध्यान देना इस पूरे Ascorbic acid के फिगर में आपको कहीं भी COH नहीं दिख रहा है, यानी इसमें भी आपका C O C O H system नहीं होगा। इस पूरे सिस्टम चारों ऑप्शन में से बस Aspirin एक ऐसा फिगर है जहां पे आपके पास सी ओ एच सिस्टम दिख रहा है। तो ध्यान देना इसमें दो कंपाउंड ऐसा जो आपके लिए बहुत मुश्किल होगा, एक होगा Sulphonic acid जो आपको चूंकि ncert में शायद नहीं दिया हुआ है, और Ascorbic acid का फिगर शायद आपको नहीं पता होगा। तो ऐसा क्वेश्चन ट्रिकी होता है, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि अभी इसके लिए बॉदर नहीं करना है, आपको फोकस करना है ncert बेस्ड क्वेश्चन पे, क्योंकि आप अगर ncert को थॉरली पढ़ लोगे तब भी अपना जो जेई का परसेंटाइल है वो आराम से 97 98 को क्रॉस आराम से करने वाला है, ठीक है। आपको 99.8 परसेंटाइल लाने के लिए केमिस्ट्री में बस लाना है 75 के आसपास। अगर 75 स्कोर आप करते हो तो आपका जो केमिस्ट्री का परसेंटाइल होगा वो 99.8 के पास पहुंच जाएगा। तो अगर कुछ क्वेश्चन छूटता भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको बस फोकस करना है 75 टू 80 100 में आपका काम हो चुका होगा। बच्चों लोग इस तरह के क्वेश्चन के एनालिसिस के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन में।